Hello friends, welcome back to my channel. मैं हूं अमृता और आप सभी देख रहे हैं TARGET TET। फ्रेंड्स, पिछली वीडियो में हमने डिस्कस किए थे साइकोलॉजी के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो आप सभी के पेपर पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट थे। और आज हम डिस्कस करने वाले हैं b.Ed और बीटीसी यानी जिसको d.el.ed कहा जाता है, उसका बहुत ही इंपॉर्टेंट सेक्शन जो है NCF 2005। आप सभी को पता होगा कि हमारी पाठ्यचर्या जो है या या ये कह सके कि शिक्षक या शिक्षार्थी के बीच में जो बदलती हुई शिक्षा का स्वरूप है उसको NCF की वजह से लाया गया। हम ये कह सकते हैं कि हमारी शिक्षा जो अब बोझ से हटकर एक ज्ञान अर्जन का एक साधन बना, तो उसका जो सबसे बड़ा श्रेय जाता है वो जाता है NCF 2005 को। तो आज की वीडियो में हम जानेंगे कुछ important facts जो आपके NCF से रिलेटेड हैं, जो आप सभी के हर एग्ज़ाम में, चाहे वो यूपी TET हो, UP TET primary, UP TET junior और आपका supertet, इवन आपके ctet के लिए भी इम्पोर्टेंट है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की सीरीज़। पहला क्वेश्चन है हमारा, विद्यालय शिक्षा का अब तक का नवीनतम राष्ट्रीय दस्तावेज कौन सा है? आंसर है आपका 2005, सॉरी आंसर है आपका NCF 2005। अगला प्रश्न है, किस मंत्रालय की पहल पर NCF 2005 तैयार किया गया था? तो आंसर है इसका आपका मानव संसाधन विकास मंत्रालय। अगला प्रश्न है, किसकी अध्यक्षता में विद्वानों ने NCF 2005 तैयार किया था? आंसर है आपका इसका प्रोफेसर यशपाल। यशपाल जी ने, प्रोफेसर यशपाल जी ने NCF 2005 की तैयार करने के लिए अध्यक्षता रखती, रखी थी और उन्होंने कुछ सुझाव दिए थे अपनी कमेटी के थ्रू कि शिक्षा को हम किस तरीके से बोझ से हटाकर क्या किसके लिए बना सकते हैं, शांति के लिए। अगला प्रश्न है दो हज़ार, अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या 4, NCF 2005 का प्रमुख सूत्र क्या है? सही आंसर है आपका बिना भार के अधिगम यानी लर्निंग विदाउट बर्डन। अगला प्रश्न है, NCF 2005 का प्रारंभ रविंद्रनाथ टैगोर के किस निबंध से होता है? तो आंसर है इसका आपका सभ्यता और प्रगति। अगला प्रश्न है आपका प्रश्न संख्या 6, NCF 2005 में किस पर बल दिया जाता है? तो सही आंसर है आपका शांति के लिए शिक्षा। अगला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर 7, NCF 2005 में क्या बताया गया है? आंसर है आपका सपनों के भारत को धरातल पर उतारने की युक्ति। यानी NCF 2005 में स्पष्ट शब्दों में बताया गया है कि शिक्षा को हमें ऐसा बनाना है जो हमारी डे टू डे लाइफ से रिलेट करे। हमें शिक्षा को ऐसा नहीं बनाना कि टीचर जस्ट एक आपको लेक्चर दे रहा है, आप वहाँ पे गेन कर रहे हैं और आपको आपने उस ज्ञान को सिर्फ पुस्तक तक ही रखा। NCF का ये मानना था कि बच्चों को शिक्षा ऐसी देनी चाहिए कि वो अपने डे टू डे लाइफ में उसको अप्लाई कर सके और उससे रिलेट कर सके। तो इसलिए उन्होंने कहा कि सपनों के भारत को धरातल पर उतार उतारने की जो युक्ति है वो किसने दी थी? हमारे NCF 2005 ने। अगला प्रश्न है आपका, NCF 2005 की अध्याय विद्यालय एवं कक्षा का वातावरण में क्या बताया गया है? तो आंसर है आपका, वातावरण के भौतिक एवं मनोवैज्ञानिक आयाम अधिगम को कैसे प्रभावित करते हैं। गाइस, जो हमने अभी डिस्कस किया कि हमारी सराउंडिंग और हमारा जो मनोवैज्ञानिक आयाम है, है ना, वो किस तरीके से हमारे लर्निंग को प्रभावित करता है, ये किसने, ये किसने किसके थ्रू बताया गया था, तो वह NCF 2005 के थ्रू। हमने पहले डिस्कस किया था कि अपनी प्रीवियस वीडियोस में कि जो लर्निंग होती है हमारी, वो दो चीज़ों से बहुत ही ज़्यादा अफेक्ट होती है। एक तो हम, हमारा मेंटल स्टेटस और दूसरा होता है सराउंडिंग। आपका कितना भी स्ट्रॉन्ग डिज़ायर हो पढ़ने का, हालांकि ये लोग कहते हैं कि जिसका इंटेंशन हो पढ़ने का वो कितने भी शोर में पढ़ लेता है, पर गाइज अगर आप खुद इस तरीके से सोचें कि अगर आपके बगल में डीजे बज रहा है और आप कॉन्सेंट्रेशन कॉन्सेंट्रेशन बनाने की कोशिश करें अपने कॉन्सेप्ट की तरफ, आप हार्डली आप अचीव कर पाएंगे अपना कॉन्सेंट्रेशन। तो इसके पीछे फैक्ट यही है कि हमारा वातावरण और मनोवैज्ञानिक आयाम बहुत ही ज़्यादा प्रभावित करता है हमारे अधिगम को। अगला प्रश्न है हमारा, करिकुलम किस भाषा का शब्द है? तो करिकुलम लिया गया है लैटिन भाषा के भाषा के शब्द से। अगला प्रश्न है आपका, सामाजिक अध्ययन शिक्षण का राष्ट्रीय पाठ्यक्रम कब बनाया गया? तो सही उत्तर है आपका 2005 में। अगला प्रश्न है, NCF 2005 में सामाजिक अध्ययन में कौन से मुद्दे को शामिल करने की अनुशंसा की गई? तो सही आंसर है आपका, सभी स्तर के विद्यार्थियों के लैंगिक एवं स्वास्थ्य संबंधी मुद्दे। अगला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, NCF 2005 की कार्यशाला कहाँ पर आयोजित की गई है? तो सही आंसर है आपका एनसीईआरटी नई दिल्ली, यानी कि एनसीईआरटी नई दिल्ली में NCF का क्या है, कार्यशाला। अगला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर थर्टीन, यशपाल शर्मा समिति ने समिति में कुल कितने सदस्य थे? तो सही आंसर है आपका थर्टी एट। अगला प्रश्न है, पाठ्यक्रम निर्माण की आवश्यकता क्यों है? यानी कि क्या ज़रूरत पड़ गई कि हम अपने करिकुलम को ड्रॉ कर रहे हैं? तो इसलिए कर रहे हैं क्योंकि शिक्षा के अलग अलग ऑब्जेक्टिव हमें मिले। पहले हमारे शिक्षा का ऑब्जेक्टिव बहुत कम था, लेकिन NCF 2005 ने शिक्षा के ऑब्जेक्टिव को और ब्रॉड किया। अगला प्रश्न है पंद्रह, NCF 2005 का भाषा का भाषा फॉर्मूला है। सही आंसर है इसका त्रिभाषाई फॉर्मूला, जिसमें आपका मदर टंग रखा गया है हिंदी और इंग्लिश। अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या सोलह, प्रथम भाषा, द्वितीय भाषा एवं तृतीय भाषा कौन सी है? तो आंसर है इसका प्रथम भाषा हिंदी, राष्ट्रीय भाषा जिसे कहा जाता है, राज्य की भाषा कहा जाता है। द्वितीय भाषा है आपका अंतर्राष्ट्रीय भाषा जिसे अंग्रेजी कहा जाता है, और तृतीय भाषा है आपकी स्थानीय भाषा जो है पंजाबी, संस्कृत या तमिल। गाइस ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपके यूपी टेट पेपर वन के पेपर टू के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है।
अगला प्रश्न है सेवनटीन, NCF 2005 में सुझाव दिया गया है कि सूचना को क्या मानने से बचा जाए। तो सही आंसर है आपका ज्ञान, यानी कि कोई भी सूचना अगर आपके पास है तो कोई ज़रूरी नहीं कि वो ज्ञान हो, क्योंकि वो नकारात्मक प्रभाव भी आपके ऊपर डाल सकती है, तो वो वहाँ ज्ञान से आप उसे रिलेट नहीं कर सकते। अगला प्रश्न है अठारह, NCF 2005 में किन शिक्षण सूत्रों की अधिगम अधिकतम प्रयोग का सुझाव दिया है? तो सही आंसर है आपका ज्ञात से अज्ञात की ओर और मूर्त से अमूर्त की ओर, क्योंकि जब आपने पढ़ा था आपका विकास का सिद्धांत या अधिगम का सिद्धांत, तो वहाँ पर आपने पढ़ा था कि शिक्षा जो होती है ज्ञात से अज्ञात की ओर और मूर्त से अमूर्त की ओर ले जानी चाहिए। अगला है आपका क्वेश्चन नंबर 19, NCF 2005 के अनुसार मार्गदर्शक सिद्धांत में निहितार्थ है। तो आंसर है आपका ज्ञान को स्कूल के बाहर के जीवन से जोड़ना, यानी कि अभी हमने डिस्कस किया कि NCF 2005 का मूल मंत्र यही था कि बच्चों की जो नॉलेज दी जाए वो ऐसी हो कि वो अपने सराउंडिंग से उन्हें रिलेट कर सके, अपने ज्ञान को बाहर अप्लाई कर सके। जैसे मैथ्स है तो बाहर कैलकुलेट करने के लिए, साइंस के फैक्ट अपने सराउंडिंग में हो रहे चेंजेस को देखने के लिए। तो ये था NCF का निहितार्थ। अगला प्रश्न है 20, NCF 2005 के अनुसार बच्चों की गलतियां क्यों महत्वपूर्ण हैं? तो आंसर है इसका, यह समाधान को पहचानने में सहाय सहायता करती हैं। गाइज, हमने जब पेडागॉजी के क्वेश्चन सॉल्व किए थे तो हमने ये पढ़ा था कि बच्चे जो गलती करते हैं वो क्या होता है, उनके संज्ञानात्मक विकास में मदद करता है, क्योंकि जब वो गलती करते हैं तो वो यहाँ से सीख जाते हैं कि इस तरीके से वो प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होगी, तो वो दूसरा अप्लाई करते हैं। इसलिए गलती करना बच्चों के लिए प्लस पॉइंट होता है। अगला प्रश्न है 21, शिक्षा बिना बोझ के जो NCF 2005 का प्रमुख स्रोत है, इसका अर्थ क्या होता है? तो आंसर है इसका पाठ्य पाठ्यचर्या के बोझ को कम करना, यानी कि पहले बहुत सारी बुक्स बच्चे लेके जाते थे, होमवर्क क्लास वर्क की कॉपीज। अब क्या हुआ कि शिक्षा बिना बर्डन के हो गई। शिक्षा को शॉर्ट किया उन्होंने, शॉर्ट कहने का मतलब नॉलेज ज़्यादा और बोझ कम। अगला प्रश्न है 22, NCF 2005 सिफारिश करता है कि प्राथमिक स्तर पर गणित की शिक्षा का केंद्र होना चाहिए। तो सही आंसर है आपका कक्षा में पढ़ाई पढ़ाए गए टॉपिक्स को विद्यार्थियों के दैनिक जीवन से जोड़ना, जो हमने अभी डिस्कस किया था कि अब हमारी शिक्षा का एरिया सिर्फ वही नहीं है कि आपने पढ़ा रटा और एग्ज़ाम दे दिया, उसको आपको रिलेट करना है अपनी डे टू डे लाइफ से। अगला प्रश्न है 23, NCF 2005 में गणित शिक्षण के बारे में बताया गया है कि गणित गणित शिक्षा महत्वाकांक्षी सुगमता और महत्वपूर्ण होना चाहिए। यहाँ महत्वाकांक्षी का अर्थ क्या है? तो महत्वाकांक्षी का अर्थ है यहाँ पे गणित के उच्च उद्देश्य लक्ष्य की प्राप्ति। अगला प्रश्न है, NCF 2005 में गणित की लंबी आकृति का क्या आशय है? सही आंसर है आपका एकता संकल्पना पर दूसरी संकल्पना बनाना।
अगला प्रश्न NCF 2005 के अनुसार सीखना क्या है? आंसर है इसका, मानसिक विकास, शिल्प कला केंद्र एवं व्यावसायिक ज्ञान। ये है NCF के अनुसार सीखना, यानी कि लर्निंग। अगला है 26 NCF 2005 में किस परीक्षा के संबंध में सुधार के लिए सुझाव दिए गए थे? तो सही आंसर आपका कक्षा दसवीं की परीक्षा ऐच्छिक हो, यानी कि आप वहाँ पे चूज कर सके अपने according subject. Question 27 NCF 2005 किस पर बल देती है? तो ये देती है कर के सीखने पर बल, यानी कि बच्चा खुद करे और खुद सीखे। ये है लर्निंग बाय डूइंग का कॉन्सेप्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 28 NCF 2005 में कला शिक्षा को विद्यालय में जोड़ने का क्या उद्देश्य है? सही आंसर है आपका सांस्कृतिक विरासत की प्रशंसा करना एवं छात्रों के व्यक्तित्व और मानसिक स्वास्थ्य को विकसित करना, यानी कि बच्चे के स्कॉलास्टिक और को स्कॉलास्टिक एरिया दोनों को डेवलप करना, ये है उसका उद्देश्य। अगला क्वेश्चन है NCF 2005 में गुणवत्ता आयाम शीर्षक के अंतर्गत किसको महत्व दिया गया है? तो आंसर है आपका बालकों के लिए संरचित अनुभव एवं पाठ्यक्रम सुधार को। NCF 2005 जो है वो बल देता है, ज़्यादा फोकस करता है बच्चों के डेवलपमेंट पर, उनको उनको कुछ इस टाइप की शिक्षा देना जो उनके पाठ्यक्रम में सुधार तो लाए ही, और सॉरी जो आपका पाठ्यक्रम जो होगा NCF 2005 वो इस तरीके का बच्चों को देगा पाठ्यक्रम कि बच्चे अपनी शिक्षा में सुधार लाएंगे, ठीक है, अपना दोनों एरिया वो किस तरीके से अपनी health development, mental development, social development को आगे लेके जाएंगे। तो ये था NCF 2005 के गुणवत्ता का आयाम। लास्ट क्वेश्चन है NCF 2005 के अंतर्गत परीक्षा सुधारों में किस सुधार को सुझाया गया है? तो आंसर है आपका सामूहिक कार्य मूल्यांकन, सतत मूल्यांकन, खुली पुस्तक की परीक्षा मूल्यांकन। तो NCF 2005 के अंतर्गत जो सुधार थे, जो पुरानी शिक्षा की पद्धति में नहीं थे, उनको इस नई शिक्षा पद्धति में जोड़ा गया, तो वो था सामूहिक कार्य, यानी कि जब बच्चों को सामूहिक कार्य दिया जाएगा तो उससे उनके अंदर कोलैबोरेशन की फीलिंग जागृत होगी। बच्चा क्या करेगा, एक दूसरे के साथ ठीक तरीके से रहना और अच्छा व्यवहार करना सीखेगा, तो यहाँ से उसकी सोशल लर्निंग होगी। मूल्यांकन से होगा बच्चों के मेंटल लेवल का एक तरीके से जजमेंट, और बच्चों को यहाँ पे जब असेस किया जाएगा, इवेलुएट किया जाएगा, तो इतना पता चल सकता है टाइमली इवेलुएशन से कि बच्चे ने कितना गेन किया और जो ऑब्जेक्टिव था हमारे लर्निंग का वो बच्चे को मिला या नहीं। सतत मूल्यांकन जो आपने सतत और व्यापक मूल्यांकन जो आपने सीसीई में पढ़ा था, तो उसका मेन फोकस यही था कि बच्चे का सिर्फ स्कॉलास्टिक एरिया यानी कि आपकी पढ़ाई ना देखकर, सिर्फ पढ़ाई ना देखकर और भी जो एस्पेक्ट है, कल्चरल एस्पेक्ट है, उस पर ध्यान देना। तो ये है आपका सीसीई। खुली पुस्तक की परीक्षा मूल्यांकन। खुली पुस्तक की परीक्षा मूल्यांकन मीन्स होता है कि बच्चे को अलग से आंसर शीट ना दी जाए, जो छोटी क्लास के बच्चे होते हैं उन्हें क्या दिया जाए कि उन्हें आंसर शीट साथ में दी जाए और वहाँ पे वो सॉल्व कर सकें। तो ये थी हमारी इंपॉर्टेंट सीरीज़ आप सभी के लिए NCF से जुड़े महत्वपूर्ण तथ्य। नेक्स्ट वीडियो में हम मिलते हैं कुछ और इम्पोर्टेंट तथ्य के साथ। तब तक के लिए अमृता को दीजिए इजाज़त। Bye bye.